बीजेपी ने manish sisodia पर पलटवार किया है। प्रवेश वर्मा ने कहा कि चोर ही चिल्लाता है। manish sisodia ने अपनी गिरफ्तारी की बात कह आ, मान लिया कि उन्होंने घोटाला किया है। तो ये प्रवेश वर्मा की तरफ से पलटवार किया गया है। तो manish sisodia ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि उन पर लगे जितने भी आरोप हैं वो बेबुनियाद हैं और इस पर बीजेपी ने अब पलटवार किया है।
बीजेपी के नेता आरोप लगा रहे थे कि 100 करोड़ का घोटाला हुआ है, 144 करोड़ का घोटाला हुआ है, लेकिन जब सीबीआई की टीम आई तो उनकी एफआईआर में था कि सिर्फ 1 करोड़ का घोटाला हुआ है, वो भी सोर्सेज के हवाले से कहा।
अब अ, कितना फिगर है ये तो या तो manish sisodia ही एग्जैक्ट बता सकता है या अरविंद केजरीवाल ही बता सकता है। हम तो आकलन ही कर रहे हैं, क्योंकि एक्साइज का रेवेन्यू उन्होंने कहा 9000 करोड़ होगा, वो हुआ नहीं। तो कितना घुट, अब वो 400 करोड़ है, 500 करोड़ है, ये तो केवल अपना दो ही आदमी बता सकते हैं, manish sisodia या अरविंद केजरीवाल। घोटाला हुआ है और सवाल 1 करोड़ का नहीं है, 2 करोड़ का नहीं है। ये मैं आज भी आपको बोल रहा हूँ और बहुत ही विश्वास के साथ बोल रहा हूँ कि ये कुछ अपना सैकड़ों करोड़ का घोटाला है। और आज तो manish sisodia ने खुद ही बोल दिया है कि मेरे को भी 2-3 दिन बाद में जेल में ले जाएंगे, तो यानी कि उनको भी पता है कि उन्होंने घोटाला किया है और कुछ ना कुछ तो सीबीआई के पास है और अब वो नहीं बच पाएंगे।
तो जो वो कह रहे हैं कि कुछ दिन में मुझे भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा, तो आप ये कह रहे हैं कि वो स्वीकार कर रहे हैं घोटाला हुआ है?
वरना आदमी कैसे बोलेगा? अगर आदमी को तो वो कहेगा भाई मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता और मैं सारी जांच को झेलने को तैयार हूँ। कभी ऐसा होता है कि आदमी, अ, कोई घोटाला ना करे और फिर वो अपना, अ, जांच को स्वीकार कर लेता है? तो हमेशा चोर ही चिल्लाता है। तो कल पूरी आम आदमी पार्टी चिल्ला रही थी, जोर जोर से चिल्ला रही थी, तो उसी से पता लग रहा था कि इन्होंने घोटाला किया है।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।